हेलो दोस्तों स्वागत है आपको आज की इस नए वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करने वाले अभी जो चालू है बिग बैसलिक 2022 और तेइस इसका जो मैंच नुमर 46 खेला जाने वाला है होबाट हरीकेंस और पार्थ कचर के बीच में मैं आपको यहाँ प कि इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखना बिनस कीप कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना दोस्तों यहाँ पर हम अबराली कुछ टेक्स और कुछ प्रेडिक्शन देते हैं बाकि में प्रेडिक्शन आपको हमारा टेलीग्राम पर मिलेगा यहाँ पर वीडि प्री में और लाइफ टाइम के लिए अब यहार दिन बर में बहुत सारे मैचेस खेले जाते हैं उन सभी मैचेस का प्रेडिक्शन आपको हमारे टेलिग्राम पर ही अब लगो लें दोस्तो आपको तो हमें एक पेसा देना नहीं है सब कुछ बिल्कुल फ्री में ही है तो प्रोटा हुआ दिखेगा अब यह जो दोनों टिम इस मैच में आमने सामने भीडिने वाले हैं इसी बिग बैस के सीजन में अभी तक का सफर केसा रहा है इसके बारे में देख लेते हैं दोस्तों यहां पर सबसे पहले होबट हरीकेंस की बात करें तो इन्हों ने इस वाली सीजन में इन्होंने 11 मैच खेल चुके हैं इस सीजन में इनका प्रदेशन बहुत जबर्दस्त रहा है इन्होंने जो इस सीजन में 11 मैच खेले हैं उसमें से 8 मैच में बड़ थासिल कर चुके हैं बाकि 3 मैच में इनको हार का सामना करना पड़ा है आप यहां पर इनका जो टेबुल की पोजिशन देखेंगे तो एक नमर में आते हैं एक दोनों ही टीम इनफरम टीम है इन दोनों के दोनों के पास बहुत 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 बह वीडियो बनाने के लिए आपके तरफ से हमारे लिए इतना तो बनता है यार और बेल आइकन को भी क्लिक कर देना जो भी हमारा आगे वीडियो और आपडेट आने वाला है उसका नोटिविकेशन आपको मिलते रहेगा अब बात कर लेते हैं पीछ की रिपोट के बरे में दोस यहांपे चेस भी हुआ है इस मेदान के जो फास्ट इनिक का एवरे स्कूर 141 इन दोनों इनिक के बीच में जो एवरे स्कूर का गया पे वो 23 रन का गया फे दोस्तों इस यांकडे से पता चलता है यहांपे यहांपे पहले बैटिंग करने वाले टीम के थोड़ा ज्यादा दबदबा देखने को मिलता है बाकि इस वाली सीजन में अभी तक का 5 मैच यहाँ पे खेले जा चुके हैं इस में से यहाँ पर फास्ट बाटिंग करने वाले टिम एक मैच में जीता है और बाकी का जो 4 मैच चेस करने वाले टिम जीते हैं यानि कि इस यांकड़े से पता चलत गेंद बाजों को भी यहां पर बहुत बढ़िया सपलता मिलता है गेंद बाज यहां पर परफेक्ट लाइन और लेंज से गेंद डालेंगे तो इजिली बल्ले बाजों को 20 अबर तक 60 मिटर का है यहां का बाउंडरी का ओफ साइड बहुत तर मिटर का है डीप मीड बीगेट भी बहुत तर मिटर का है यानि के दोस्तों इस मियाच में हमें बहुत बड़े बड़े चक्के और चोके भी देखने को मिल सकता है अब दोस्तों चलिए इन दोनों टिम में से कौन से से अनुववी खिलाडी खेलने वाले हैं इनके बारे में देख लेते हैं। के साथ बेन मेकडर्मो, तीन पे जेक क्रेवली, चार पे मेथिवेड, पांच पे टीम डेवीड, छे पे सेवली, साथ पे फाई में असरप, आठ पे टॉम अंद्रेव, नौ पे पेटरिक डोली, दस पे नत्यन हिलिस, और आकरी ग्यारा नमबर में रिले मेरेटी, खेलते हो आप मेरे आएंगे, अब दूस्तों चलिये इनदोनों टिम की हेट 2 aड के रिपोर्ट को देख लेते हैं, दोस्तों अन दोनों टिम की हेट 2 aड की हिस्टरी ये बया करती है, इन दोनों टिम के बीच में टोटल 18 म्याच चेस खेले जाचुके हैं, उन 18 म्याच में से पर्ठ सकचर ने 11 म्याच में जीत हासिल किये हैं तो होबाट हरीकेंस ने 7 म्याच में जीत हासिल किये हैं इनके बीज में जो लास्ट के 5 टीटों टीप खेला गया था उसमें से पौर्थ सकचर ने 4 म्याच में जीत हासिल किये थे और यार Hobart Hurricanes ने एक म्याज में ही जीत हासिल किये थे याप यार Head to Head की रिपोट के इसाब से पॉर्च कचर Hobart Hurricanes के उपर आपना बला भारी करते हुए दिख रहा है तीसरे प्रिक्षन में दोस्तो डेविड पेन और नजे निलिस दोनों ही गेंदवाज मिलके चार से ज़्यादा विक्टेल लेते हुए आपको दिखेंगे अब आखरी कार इस मैच को इन दोनों टिम में से कौन सी टिम विन करेगा इस किमारे में जान लेते हैं फिर मिलते हैं नेक्स विडियो में तब तक दोस्तो जय हिंद